इस वीडियो में हम बात करेंगे एक छोटी सी शौट ट्रिक from the chapter atoms. कई बार ऐसा पुछा जाता है कि जो hydrogen का स्पेक्टरा होता है, उसमें से कौन सा transition series visible region में लाई करता है? तो इसके regarding हम लोगों ने answer याद कर रखा होता है, कि बामर transitions जो होते हैं, बामर series visible region में लाई करते हैं. अच्छे लेकिन अगर यह पूछ लिया जाएगी इन में से कौन सा ultraviolet में लाई करता है? तो इसका answer आप कैसे याद रखेंगे? इसके लिए मैं आपको एक short trick बताऊँगा. Visible region, visible region वो seven colors of light होते हैं, जिनके लिए eye sensitive होती है. तो आप एक short trick ऐसे याद करिए? कि आप simply इस पर विभग्यॉर लिख लीजिए. विभग्यॉर लिखने के बाद, violet की side जो series लाए कर रही है, वो violet का far side होने वाला है, इसलिए वो ultraviolet में लाए करेगा. कैसे याद करेंगे? बामर series visible region में होती है, ये तो हम सब को यादी है. हमें अगर साथ में ये याद करना है कि इन में से कौन सी series ultraviolet में लाए करती है, तो आप सबसे पहले विभग्यॉर लिखेंगे, विभग्यॉर left side से start होता है, विभग्यॉर में V का मतलब violet होता है, तो जो lamin series है, वो violet का और far side होता है, तो इसलिए वो ultraviolet region में लाए करता है and similarly red, red का far side infrared होता है, इसलिए पास्चन सीरीज जो होती है, वो infrared में लाए करती है, इस pattern को आप याद करिए